एलो एब्रिवन कैसे हैं आप लोग तो आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बच्चे युजी समेश्टर टू सेशन दो यार इकिस तरच विंग पढ़ रहे हैं क्या कारण है आप सही बच्चो कदी के फेल होने का यह मैं कोशिजश करूँगा कि आपको बताने का गल्ती किसकी है टेकनिकल फॉल्ट है या यूनिवर्सिट्टी के दोबारा देखी सीधा बात्य किया गिया है क्या यह सारी बाते मैं आपको पूरा कंप्लीट बतानी कोशि करते हैं देखिए एक बात बता दू कल आते मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया था आठी मिट सम्तिंग का ठीक है उस वीडियो को देख लीजेगा उस वीडियो को देखे आप लोग पता कर सकते हैं कि कोई बच्चा जो है वो किस सब्जेक्ट में देखे पास है एंटर्नल दे इस प्रिण दो कि बनारा है कि आप लेता है कि आप से वीडियो बहुत है क्योंकि जरूत है क्या दिष्टा परिश्वार में ब्रॉड में नियनलिया गया जिसमें देखे इस पूरा जानते है पुना मुलें कन दो जानते हैं आपको महलूम हों करें बता देता हूं इसकुटनी बाले युनिवर्सिटी बाले फॉर्म डालते हैं आपने खुद अगर अपनी आपके युज़ सेमेस्टर वह नहीं तक युज़ सेमेस्टर जो बच्चे फोर में उनका सेमेस्टर थाट कर देख स्कुटनी फॉर्म आया थ आज जो मैं बात आपको यहां बोर रहा हूं में दिल से निकल रही है कोई यहां इसक्रिप्टेट नहीं मैं देखे कभी जब भी युनिवर्सिटी का कोई विडियो बनाता हूं कोई स्क्रिप्टेट वीडियो ने जो मेरे दिननों पर भावना है आपसे पच्चों के परत सबस्क्रिया होता है उसको जितने भी बॉड से ने प्रस्ता हो खालिज कर दिया यह दो है की बोर्ड की और से उत्रपिस्ति बाद जो रैंड्ट मली जाँच की जाए ठीक है एसा कहा गया तें किसी सिदा बात है अगर आपने एक मोवी देखियो में एक जांपल देता हूं अपने मोजोगों को देकि सिर्वाट कर सकते बेंगे तो दूसरी लोग भी देखिए क्या करते हैं तो यहाँ पर दिया गिया है कि यहाँ पर कि जो भी गड़ाते हैं उनको निलंबित कर दिया जाएगा ठीक है लेकिन कब किया जाएगा करिए तो पहले आप देखे सीधा बात मैं इतना बाते बोर हो सकता देखे मेरे पर विकारवाई करती जाए देखे मैं आप सभी बच्चों के सीधा बाते सपोर्ट में कड़ा हूँ तो जो होगा तो देखा जाएगा फिलाल यहां देखे बात है कि आप सभी बच्चे जो भी समेस्टर 2 में उन सेमेस्टर सेशन 2020 से 23 सेशन का ठीक है देखे उसमें क्या बोला गया मैं आपको समझाने का कुछिस करता हूँ तो पासा पेपर दा स्टुएंट मस्ट सेपरेट लिए इस फॉर्टी परसेंट मार्क इन एक्स्टेनल इजामने सा अब दर पर दिखे को भी बच्चा को देख इसके पीचे पॉलिटिक्स होता है मैं किलरी बोलता हूँ देखे पॉलिटिक्स क्यों समेस्टर 1-3-5 में गवर्मेंट कॉलेज में मुश्ली कॉलेजों में एडविशन होता है इसलिए बच्चों को फेल नहीं किया जाएगा आगे कैसे आगे बढ़िये का कैसे आगे बढ और उससे आपको ज्यादा माख से परसेंटेज के आपसे यह चार सी जीपी से कम किसी बच्चेगी नहीं आने चाहिए वो भी इवें समेस्टर यह नहीं समेस्टर 2 वह ना फेल हो चाहिए कि सीधा सी बात है अगला क्रेटे देखे क्या दिया हुआ है तो गेट प्रोमोशन कि आप लोग कम से कम ज्यादा तो चाहिए चाहिए पचास से कम नहीं चलेगा पचास मिनिमम में पचास एनी सेमेस्टर 1 में आपको 50% आने चाहिए समेस्टर 2 में पर तभी आप लोग पास कर पाई यह वह ना पास नहीं कर पाई गया ACC पेपर एंड जनिक पेपर जो हमारे ठीक किसी semester one में और semester two भी डिल भी देखिया अगर चार cgps कम है तो कि semester two में fail लिख ले करती है जाएगा यह मैं नहीं बोलता हूँ देखिये जो rules and regulation लिखे हुए आप जाके youtube में search के लिजेगे साइध मैंने इस पे proper session किया हुआ भी जब ही आया था तो मैंने किया मुझे याद नहीं आप रहा तो आपको सच करके देख सकते हैं साइध इंटरनेट पर बेलेबल हो सकता हूँ अपर जहां पर बोल दिया गया कि semester one में कोई बच्चा जो घर है अगर उसका चार cgp से कम आता है उसको फेल कर दिया है और इस बार आपने दिखा होगा मुटली बच्चे का sgp या पर cgp में बहुत बच्चों को दिया हुआ है तो चार cgp जो आया हुआ है ठीक है कि साधार पर बनाया कि आपको पता है आप जाके इंटरनेट पर सच के दिएगा कि sgp बनाया कैसे जाता है how to convert your result अगर आपको इस पर चाहिए तो मैं इस पर प्रॉपर से लाँगों लेगिन देखिए सवसदी प्याग बाद अभी मेरे पास भी पॉसिबल नहीं कि बोड मापको इतना बड़ बताने क्योंकि समय का थोड़ा सा देखिए दिक्कत चल रहा है ruler fund जो मैं आपको समझा रहा हुँ है आप बात यहाई कि आप सही बच्ची हुए फेल कहां पर किस कार्ण रहों पर यह जो मैं आपको थामनेस में लिख तो दिया है ठीक है जो मैं दिखा दे रहा हूँ इस वाजासे बच्चे भेफिल, क्यों मैं आपको बताने जाह रहा हूँ, देखिए, इतने बच्चे भे martyr हुए, कैसा है, देखिए, पहला बात तो बच्चों का कहना यह, रह 24 आजसा हैं, बच्चों का कहना यह, बच्चों कहना है, डेकिन इतना इतना बड़ा आर्ट्स के बेग्राउंड के साथ ऐसा कैसे सम्भा हुए है आप खुद सूचिए कि इतना बड़ा कैसे हो सकता है और बहुत कम है लेकिन आर्ट्स में सबसे ज़्यादा बच्चों को फेल किया गिया तो यह कोई टेक्निकल इस्पेसल इसी तो नहीं हो सकता आप खुद सोच है कि सर हमारे गजम्द बहुत अच्छा गिया तो फिर भी हम लों को प्रोमुट कर दिया गया किस आधर पे कि जबकि उनका समेश्टर 1 भी अच्छा है सबसे बड़ा बात है समेश्टर 1 तक उनका अच्छ है समेश्टर 1 भी लुए देखे मोशली बच्यों 4 सेज़ी फिस तो यह तो रूल से उसके आधार पर भी पता नहीं उनिवर्सिटी वालों ने किस हिसाब जो रिल्ड बना है जो उनको फेल करार दिया गिया समस्टर टू के छात्रों को अब यह तो फंडा देखिया आज के अगवार में कुछ ऐसा जानकाई नहीं दिया हुए कि समस्टर पब्लीक इंट्रेश्ट ही नहीं रहता है इसलिए वो लोग बनाते नहीं और उनका सिदाबात को एडुटाइजमेंट नहीं आगे तो क्यों पैसे बनाएंगे वो लोग तो वो सभी भूल जाएक अकपार वाले आपको सपोट करने वाले इससा पोच कोने ज़रा बस कोई अगर बात विवाद होगा तो चाप दिया जाएगा उसके लिए आप लोग जन्वे करते हैं हमारा अकपार रेडी रहता है तो फिलाल अभी यूनिवर्सिट के दोरा से देखिए कोई ओपिसियल नोटिपिकरशन नहीं है कि क्यों इतने सारे बच्चों को देखिए फेल कर कर दूँ आपको फिलाल अभी जो मैंने रूल से रिवर्सिंस में आपको देखिए बाकी देखिए सिधा बात है अगर किसी का प्रमोट लगा उसको उतना दिक्कत नहीं होगा ऐस कंपेड़िजिस बच्चे का रिजल नहीं जा सकता है लेकिन फेल वाला सेमेस्टर आगे न करते हैं कोई दिक्कत है मैं तो कुछ जानगारी चाहिए तो कमेंट पूसन छोड़ दिजिएगा मैं ट्राय करूँगा एक प्रॉपर सेक्षन आपके जो डाउट रहेंगे उस पर भी कंप्लेट कर दूँगा ताकि आपका जो डाउट है वहाँ पर क्लियर हो जाए ठीक है तो चलिए बेश्टो प्लक और आलाम स्रसुति प्रेम आतरी चलिए बाई तब तक लिए जाहीं द्याभारत